आज की इस वीडियो में एक्सरसाइज नंबर 4.3 का किस्टिन नंबर थर्ड देखेंगे थर्ड किस्टिन कह रहा है कि क्या एक ऐसे आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चोडाई से दोगुनी हो और उसका छेत्रफल 800 मिट्रिस करो हमें क्या दे रखा है लंबाई चोडाई का दुगना दे रखा है तो मैंने मान लिया मानना चोडाई इक्वल्स टू एक्स तो लंबाई कितनी आ जाएगी चोडाई का दुगना दो एक्स कि यह कैसे हम के बनाना शंभव जिसकी लंबाई चोडाई से दुग नी हो और उसका छेतर फल छेतर फल हमें दे रखा हैं आट्समीटरी स्कुरेर इसका छेतर फल कितना दे रखा हैं 800 m2 अगर संभाव है तो हमें लंबाई और चोड़ाई कारनी है तो यह से पहले 6 तरफल का फोर्मूला क्या होता है आयता का रहे तो आयत का 6 तरफल लगेगा जो क्योंता है लंबाई गुना चोड़ाई चेतरफल हो गया 800 लंबाई हो गई x चोड़ाई हो गई 2x तो यहां से 2x2 इक्वल्स टू 800 दो x2 इक्वल्स टू 2 का डिवाट चल जाएगा 400 आ गया तो x2 क्या जाएगा 200 मैंने सिर्फ चार सो चार कर उठ दो तो और दस तो दो गुना दस वीस हो गया केबल पोजिटिव साइन लेंगे क्योंकि यह लंबाई यह चोड़ाई जो भी है तो यहां से जो चोड़ाई है वो तो कितनी आ जाएगी 20 मिट्र और जो लंबाई है वो कितनी आ जाएगी दो गोणा बीस इक्वल्स तो चालिस मिट्र ठीक है करें कि्षिचिन नमबर बढ़त घर सब्सक्राइब करें दो डो मित्रों यॉग का looked कि माना एक जोुछ दो बीस भर सिर्च बडुसरे मिट्र के आई है और इक अज़वल सिर्ची कितनी हो जाएगी टोटल 20 है तो 20 में से x गटा देंगे 20-x वर्स ठीक है इलागे कह रहा है 4 वर्स पूर उनकी आयू का गुणन फंट 48 था तो 4 वर्स पूर एक तो हो जाएगा x-4 और एक हो जाएगा 20-x-4 इक्वल्स टू यह हो गया 16-x तेख मित्र क्या हो जाएगी रेक हो जाएगी 16-x फिर करें इनका गुणन फल 48 था तो पृष्णा नुसार पृष्णा नुसार क्या करेंगे x-4 और 16-x का जो मल्टिप्लिकेशन वो कितना था 48 अंदर मल्टिप्लाई करते हैं तो x का 16 से 16 x हो हो जाए है, x का x से x स्क्वयर –4 का 16 से –4 का –x से तो प्लस का 4x 48 –x स्क्वयर इन सब को उदर लेकि जाते हैं पंद तो x स्क्वयर हो जाए राइट साइड भी तो x स्क्वयर हो गया पोजिटिव सोड़ा और च्यार 20 उधर माइनस का 20x इदर 48 पहले से 64 और आ जाएगा तो प्लस के कितने हो जाएगा 48 प्लस च्यार आट च्यार बारा दो असल एक शैर च्यार दा सरे ग्यारा दियुगात समिकान हमारे पास क्या गई कि इसने पुछाएं कि क्या यह संबाव है संबाव है तो हमें सबसे पहले 20-4 इसी चेक करना पड़ेगा तो यहांसे जो अ है वो तो है 1 बी है वो माइनस 20 c है वो 112 तो बी स्कूर मतलब माइनस 20 का होली स्कूर माइनस के 4 इंटू ए इंटू सी यह हो जाएगा 400 माइनस के चारहाँ आड़तालीस यह रहा है माइनुस के अड़तालीस माइनस का मतलब क्या होगा कालपनिक और आयू कालपनिक हो नहीं है कि इस्तिती संभव नहीं है यह संभव नहीं है नेक्स्ट क्यूश्चन नंबर फिफ्ट करते हैं जो क्यूश्चन नंबर फिफ्ट है उसमें कह रहा है कि क्या परिमाप अस्सी मेट्री तथा छेत्रफल 400 मेट्री स्क्यार एक पारक को बनाना संभाव है यदि उसकी है तो उसकी लंबाई और चोड़ाई गयात किजिए ध्य परिमाप आप दे रखा है 80 मिटर चेत्रफल कितना दे रखा है फिफ्ट इत्रफल twoре अस्ट क हता है यह सी यहां से यव प्लस बी कितना जाएगा या सी में हो गई आगे चलते हैं चेत्र फल कितना होता है लंबाई गुणा चोड़ाई जो की कितना दे रखा है 400 लंबाई की वेल एक्वेशन फर्स्ट से रख देंगे तो 40-b into b equals to 400 आगे सोल करते हैं तो हमारे पास 40-b minus b square equals to 400 आगे एक्वेशन बन जाएगी b square को दर वेज देते हैं 40-b negative हो जाएगा 400 प्लस का हो जाएगा यहां से a की वेल्यू 1 यह वो b को फॉर्मूले में बने इसको a1 a2 a1 से लिग लेते हैं a1 1 हो गया b1 minus 40 हो गया c1 बराबर 400 यह ax plus byo ax square plus bx plus c से ही निकाला है b हमारे पास पहले से था तो यह a1 b1 c1 इसे इंडिकेट कर दिया है फॉर्मूले में सबसे पहले क्या निकालेगी b1 का square minus 4 a1 c1 x से भी कर सकती है पड़े ना यहां तो b की जगह x लेकि ए bc डाइरेक्ट हो जाए तो b कितना हो गया 40 का square 1600 माइनस 4 को 400 से गुणा कर हो गए 1600 तो बराबर कितना रहा है 0 इसका मतलब b के जो दो मान आएंगे वो दोनों क्या होंगे बराबर यहां से मैं b की value find करता हूँ तो formula में रखेंगे दुसरी द्राचारी सुक्तर में x बराबर minus b minus minus plus के 40 plus minus under root अब उन में 2 into a तो b बराबर कितना जाएगा 40 में 2 का बाग गया 20 चोड़ाई कितनी है 20 लंबाई भी कितनी आ जाएगी स्विकन नमबर एक से 40 minus 20 बराबर 20 इस प्रकारी एक्सरसाइज हमारी कंप्लिट ओई फोर्थ नेक्स्ट चप्र नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू